हेलो दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारी YouTube channel Mathslogia and SK study point Mathura में। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो रहेगा आपका RD SHARMA का 6.3 Exercise 6.2 में आपको प्रीवियस वीडियो में दे चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से अगर आप पढ़ सकते हैं। देखिए आज का सेशन बहुत ही फास्ट तरीके से होने वाला है क्योंकि मैंने एमसीक्यू क्वेश्चंस को थ्योरेटिकल बनाया है और एक एक लाइन के या डेढ़ डेढ़ लाइन के आपके क्वेश्चन हैं जो कि बहुत ही ईजी तरीके से आप कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपका जो फ्रिक्वेंसी तेज होना चाहिए जिससे कि आप आसानी से क्वेश्चंस को कर सकें और समझ सकें। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पहला क्वेश्चन है what is the value of one minus cos square theta और कोसेक स्क्वायर थीटा। देखिए one minus cos square theta को मैं कह सकता हूँ, one minus cos square theta को कह सकता हूँ कोसेक स्क्वायर थीटा। तो one minus cot square cos square theta को कह सकता हूँ साइन स्क्वायर थीटा और इसे कह सकता हूँ one upon sine square theta, यानी कि इसका आंसर जो आया वन। बहुत ही फास्ट तरीके से होने चाहिए क्योंकि देखिए एमसीक्यू है, एमसीक्यू आपको क्वेश्चन को देखते ही सॉल्व हो जाना चाहिए। तो इसका आंसर आया वन। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके पास, what is the value of one minus cot square theta और यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा। देखिए one minus cot square theta, one minus cot square theta की बात कह रहे हैं। One minus cot square theta होता है आपका कोसेक स्क्वायर थीटा। क्या होता है? कोसेक स्क्वायर थीटा। ये आपका साइन स्क्वायर थीटा। देखिए कोसेक से साइन कट जाएगा क्योंकि वन अपॉन साइन होता है कोसेक, और इसका आंसर जो आया वो वन। सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व, सेकंडों में होंगे क्वेश्चन भैया सॉल्व, क्वेश्चन सेकंडों में होंगे, ठीक है। हमारे साथ मिलकर आप अगर क्वेश्चन करेंगे तो सेकंडों में क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। साइन स्क्वायर देखें भैया, साइन स्क्वायर थीटा क्या है आपके पास, sine square theta plus one upon one plus tan square theta. देखने में ऐसा लग रहा है पता नहीं कितना बड़ा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। साइन स्क्वायर थीटा प्लस, देखिए ये सेक होता है, one upon sec square theta, क्या हो गया sec square theta. Sine square theta plus cos square theta होता है सेक भाई, ये तो हो गया भाई वन, क्या हो गया वन, ओके, ये हो गया वन, ये हो गया आपका वन, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि sec theta plus tan theta. देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लीजिए, ये क्वेश्चन बहुत ही जो है, ये क्वेश्चन देख लीजिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल है, कुछ नहीं, बहुत ईजी है। आपको यहाँ पर करना है we know that, we know that हम जानते हैं क्या, देखिए sec square theta minus tan square theta, okay, is equal to आपको जो दिया गया है वो इसका वैल्यू बताना है, sec theta, sec theta minus tan theta का वैल्यू बताना है, जबकि आपको दिया गया है sec theta plus tan theta. तो हम जानते हैं ये क्या होता है इसके इक्वल में वन, ओके, ये हम जानते हैं। तो ये कि एक बार माइनस का होता है, एक बार प्लस का होता है, ये तो बहुत ईजी है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा क्योंकि A square minus B square की आइडेंटिटी होती है भाई। क्या होती है? आइडेंटिटी होती है। ये वैल्यू होती है वन की, क्योंकि आपको दिया गया है क्वेश्चन में इसका इंटू में एक्स आएगा भाई, क्या आएगा?
एक्स आएगा। इसकी वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी गई है, sec theta minus tan theta की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो वह होगा वन अपॉन एक्स। यानी इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, सेकंडों में क्वेश्चन को करेंगे भाई हमारे साथ मिलकर आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, question number fifth, write the value of cosec square 90 minus theta और माइनस टेन स्क्वायर थीटा। देखिए कोसेक 90 माइनस थीटा होता है सेक स्क्वायर थीटा, क्या होता है भैया, सेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर हो गया माइनस टेन स्क्वायर थीटा। अरे अब इसमें भी कुछ बताने की ज़रूरत है क्या, ये तो वन हो गया, ठीक है, one is the right answer for this question. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए, राइट द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू बतानी है आपको। देखिए साइन, साइन ए है आपके पास, साइन ए, और आपका दिया गया कोसेक 90 माइनस ए, तो कोसेक 90 माइनस ए को मैं लिख सकता हूँ साइन ए प्लस यहाँ पर है कॉस ए, और यहाँ पर लिख सकता हूँ साइन 90 माइनस ए को कॉस ए, क्या लिख सकता हूँ, कॉस ए, क्योंकि आइडेंटिटी होती है। ये हो गया sine square A plus cos square A, क्या हो गया, cos square A, that is one. One is the right answer for this question. Okay, one is the right answer for this question. Next question देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए कॉट है आपके पास, क्या है, cot square theta minus cosec square theta, ये है cot square theta minus cosec square theta. भाई यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए आप, माइनस कॉमन ले लीजिए, cosec square theta minus cot square theta, क्या कॉट स्क्वायर थीटा, तो आपका आंसर जो आएगा वो होगा माइनस वन, क्या होगा, माइनस वन। ये है, ये है आपका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number next, next question है, x की वैल्यू आपको दी गई है, x की वैल्यू दी गई है, देखें x की वैल्यू है a sine square theta, a sine theta, sorry a sine theta, और y की वैल्यू है b cos theta. ये दो वैल्यू आपको दी गई हैं, b cos theta. मैंने क्या किया, इसका स्क्वायर किया तो x a square sine square theta हो गया, यहाँ पे मैंने इसका स्क्वायर किया तो y b square cos square theta हो गया। अब आपको वैल्यू बतानी है इस वाले पार्ट की, b square x square plus a square y square की। तो यहाँ पर b को मैं ऐसे ही लिखूंगा, एक्स स्क्वायर की वैल्यू लगाऊंगा तो यहाँ आएगा a square sine square theta plus यहाँ पर मैंने लिखा a square b square cos square theta. यहाँ से मैंने ए स्क्वायर और बी स्क्वायर को कॉमन लिया, sine square theta plus cos square theta हो गया, और ये हो गया आपका one, a square b square into one. तो यानी कि आपका आंसर जो आया वो होगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर। आया आंसर जो आया वो होगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, यानी कि ये ही है आपका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। Question number next, question number है साइन Four by four five, sine four by five आपको दिया गया है और वैल्यू बतानी है आपको किसकी, cot theta plus cosec theta की। सिंपल वैल्यू है भाई, साइन थीटा है आपका फोर अपॉन फाइव, आप यहाँ से कॉस की वैल्यू निकाल लीजिए। कॉस की वैल्यू जब मैंने निकाली यहाँ पर तो वो आ रही है कॉस थीटा की वैल्यू थ्री बाई फोर। आप इसे निकाल सकते हैं, इसका स्क्वायर करके वन माइनस करके इसकी वैल्यू जो आएगी वो आपके पास होगी। यहाँ से आप वैल्यू लिख सकते हैं कुसेक की, क्या लिख सकते हैं, कुसेक की। कुसेक थीटा की जो वैल्यू होगी वो होगी फाइव अपॉन फोर, क्योंकि इसको उल्टा जो होता है वो कुसेक होता है। अब मैं कॉट देखूंगा तो इसके अपॉन में जब मैं इसे रखूंगा तो आपको जो वैल्यू मिल जाएगा वो रहेगा, सॉरी फाइव आएगा भाई, यहाँ पर फाइव आएगा, क्या आएगा, फाइव। अब इसको जो मैं इसके अपॉन में रखूंगा, देखें cos theta upon sine theta, तो ये कॉट थीटा होता है, तो देखें फोर अपॉन फाइव यहाँ पर हो जाएगा, सॉरी थ्री अपॉन फाइव और यहाँ पर हो जाएगा फोर अपॉन फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल आउट यानी थ्री बाई फोर आपका ये हो गया। अब जो आपको क्वेश्चन में वैल्यू पूछ रहा है उसमें इन वैल्यूओं को पुट कर दीजिए। तो देखिए cot theta plus cosec theta, क्या cot theta plus cosec theta, तो कॉट थीटा की वैल्यू है आपकी three by four plus cosec theta की जो वैल्यू है वो है फाइव बाई फोर, यानी कि आपका जो आंसर आया फोर ये आ गया और ये जो है वो टू है। ठीक है, आपका जो आंसर है वो two, two is the right answer for this question. Okay, question number ten चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है आपके सामने, देखिए बहुत ही आसान है क्वेश्चन नंबर टेन, सेम क्वेश्चन है भाई, मिस्टेक हो गया है, दो बार हो गया है वो क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। इलेवन क्वेश्चन देख लीजिए, नाइन कॉमन लेना है भाई आपको, क्या नाइन कॉमन ले लीजिए माइनस का, तो cosec square theta minus cot square theta हो जाएगा, ये होता है वन, तो minus nine is the right answer for this question. सेकेंडों में होंगे, सेकेंडों में होंगे भैया क्वेश्चन, आप अगर हमारे साथ मिलकर करेंगे क्वेश्चनों को तो ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखें, सेम क्वेश्चन है भाई, माइनस सिक्स, माइनस सिक्स, क्या माइनस सिक्स बाहर लेना है आपका क्वेश्चन हो गया, सेकंडों में हो गया भाई, सेकंडों में देखो किस तरीके से करना है। देखिए माइनस सिक्स कैसे लिया मैंने, अब मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा मैं डीप जाऊंगा क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा तो मैं ये कहेंगे सर डायरेक्टली आपने माइनस सिक्स कैसे कॉमन ले लिया। देखिए यहाँ पर हो गया आपका सिक्स है ना, ये सिक्स, इसे मैं लिख सकता हूँ सेक स्क्वायर थीटा, क्या लिख सकता हूँ सेक स्क्वायर थीटा, यहाँ से माइनस सिक्स कॉमन ले लीजिए तो ये हो जाएगा sec square theta minus tan square theta. अरे ये तो आइडेंटिटी वन होती है भैया, minus six is the right answer, minus six is the right answer. सेकंडों में होंगे क्वेश्चन भैया, सेकंडों में अगर आप हमारे साथ मिलके करेंगे तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the value of tan square theta minus sec square theta. Okay, tan square theta minus sec square theta upon में है cot square theta और कोसेक स्क्वायर थीटा। देखिए सिंपल वैल्यू है भैया, माइनस ऊपर से कॉमन ले लीजिए तो ऊपर मिलेगा sec square theta minus tan square theta, और यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ मिलेगा cosec square theta minus cot square theta. ये वैल्यू वैल्यू होती है दोनों वन वन कैंसिल आउट और ये कैंसिल आउट, ठीक है। वन अपॉन वन वन होता है भाई, वन होता है, वन होता है, ओके क्लियर। दिख नहीं रहा हो तो देखो यहाँ से ऊपर वाली आइडेंटिटी से माइनस कॉमन ले लीजिएगा, माइनस कॉमन लेने पर ऊपर वन मिलेगा, नीचे वाली आइडेंटिटी से माइनस कॉमन लेंगे तो ये भी वन बनेगा, माइनस वन से माइनस वन कैंसिल आउट तो आपका वन आपका आंसर आएगा, यही आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number fourteen. Question number fourteen है आपके पास। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, देखिए one plus tan square theta one minus, देखिए one plus tan square theta by one plus tan square theta one minus sine square theta, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है आपके सामने, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, एक ही बार में हो गया। ये होता है सेक स्क्वायर थीटा और ये होता है कॉस स्क्वायर थीटा और ये इसका अपॉन में होता है वन, ठीक है, ये हो गया आपका answer, one is the right answer for this question. तो ये थे आपके टॉप फोर्टीन क्वेश्चन जो कि मैंने इस वीडियो में लिए थे। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, यदि आज आपको सेशन हमारा अच्छा लगा हो तो, और अपने फ्रेंड्स को भी रिकमेंड करिए कि आप वो यहाँ कर पढ़ें, है ना। अगर आपको कोई भी डाउट होता है या को, कोई क्वेरी होती है या कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर मैसेज करिए, उसका रिप्लाई मैं आपको बहुत जल्द दूंगा, ठीक है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी ड्रॉप कर सकते हैं, जिससे कि मैं आपको और भी अच्छे से जो है डील कर सकूँ, ठीक है। तो।